सो गाइस, इस वीडियो में हम बात कर लेते हैं कैसे हमें अपना Android Studio इंस्टॉल करना है एंड कैसे उसे वर्किंग पोजीशन में हमें लेके आना है। सो गाइस, हमारा जो Android Studio होता है वो दो पार्ट्स में वर्क करता है। एक तो डेवलपमेंट किट होती है जो हमें बैकग्राउंड सपोर्ट देता है, जो कौन सी होती है, हमारी Java डेवलपमेंट किट होती है। एंड फिर हमारा Android Studio होता है जिसको हम बेसिकली यूज़ करते हैं ऐप डेवलपमेंट के लिए, राइट। तो यहाँ पे सबसे पहले गाइस हम दो स्टेप में काम करेंगे। पहले क्या इंस्टॉल करेंगे, हम Java इंस्टॉल करेंगे एंड उसके बाद क्या इंस्टॉल करेंगे, अपना Android Studio. ओके, तो गाइस सबसे पहले फर्स्ट स्टेप कौन से किस पे चलते हैं, अपने अपने Java सेटअप पे। ओके, तो गाइस इसके लिए आप सिंपल क्या कर सकते हो, आप अपने क्रोम ब्राउजर खोल सकते हो एंड उसमें सिंपल आपको क्या करना है, यहाँ पे सर्च करना है। एंड बेसिकली गाइस आपको यहाँ पे सर्च क्या करना है, Java JDK। तो जैसे ही आप यहाँ पे Java JDK ओपन करोगे गाइस, आपको यहाँ पे क्या मिल जाएगा, Java डाउनलोड्स मिल जाएगा। एंड यहाँ पे जो फर्स्ट हमारे पास लिंक है, आपको सिंपल क्या करना है, इसे ओपन करना है। अब गाइस इस चीज़ का आप ध्यान रखना, इसके जो लिंक होंगे वेबसाइट के, चाहे वो ओरेकल के हों, जो Java के हैं और जो Android Studio के हैं, राइट, के दोनों के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, तो आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। एंड गाइस इस टाइम पे अब मैं इस टाइम पे वीडियो बना रहा हूँ, तो यहाँ पे हमारे पास Java कौन सा वर्जन अवेलेबल है, 17 वर्जन अवेलेबल है। अब यहाँ पे आप नीचे थोड़ा सा यहाँ पे देखोगे तो एक तो हमारे पास डॉक्यूमेंटेशन डाउनलोड है एंड उसके बाद यहाँ पे हमारे पास क्या है, लिनक्स है, जिसमें हमारे पास ऑलरेडी पैकेजेस गिवन हैं। तो मुझे गाइस किसके लिए करना है, Windows के लिए करना है। तो सिंपल यहाँ से क्या सिलेक्ट कर लेंगे, हम Windows सेलेक्ट कर लेंगे। एंड जैसे ही आप यहाँ पे देखोगे गाइस, हमारे पास ऑलरेडी क्या दिखा रहा है, तीन पार्ट दिखा रहा है यहाँ पे, राइट। एक compress archive installer, MSI installer. तो मुझे कौन सा करना है गाइस, जो हमारा विंडो इंस्टॉलर है, जो सेकंड वाला है। तो सिंपल आपको क्या करना है, इस पे लिंक पे क्लिक करना है। ये आपको क्या कर देगा, रिडायरेक्ट कर देगा क्या, डाउनलोड पे। तो यहाँ पे मेरी क्या हो गई है, डाउनलोड स्टार्ट हो गई है। तो इसको क्या कहते हैं, वेट कर लेते हैं। अब गाइस जब आपकी यहाँ से ये डाउनलोड हो जाए, राइट, इसके बाद ऐसा करते हैं, पहले हमारा Java का सेटअप तो हमने डाउनलोड कर लिया, राइट। तो क्योंकि हमें Android Studio भी हाथों हाथ करना ही है, तो ऐसा करते हैं दोनों को पहले क्या कर लेते हैं, सेटअप डाउनलोड कर लेते हैं, ताकि हमें बाद में फिर ब्राउज़र का कोई काम ना बचे, राइट। फिर यहाँ पे सिंपल गाइस मैंने क्या करा, यहाँ पे सिंपल सर्च कर लिया मैंने Android Studio. And Android Studio में आप देखोगे तो सबसे पहले मेरे पास लिंक आ रहा है developer dot android dot com, right. तो यहाँ पे क्या आ रहा है, download Android Studio and S D K tools. तो सिंपल मैं इसे यहाँ पे सिलेक्ट कर लूँगा। एंड जैसा गाइस आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे क्या आ गया, हमारा Android Studio आ गया है। एंड सिंपल गाइस आपको यहाँ से क्या करना है, यहाँ पे download Android Studio for Windows, right. And यहाँ पे गाइस हमारे पास और भी इसके क्या है, हमारे पास बेसिकली फीचर्स यहाँ पे हैं। आपको यहाँ पे ये भी मिल जाएगा कि किसके इसकी स्पेसिफिकेशंस कितनी हैं, जो रिक्वायरमेंट है Windows की, मैक्स की, लिनक्स की। तो at least guys I think मेरे उसमें एटलीस्ट विंडो में आपकी एट जी बी रैम होनी चाहिए एंड अगर एटलीस्ट फोर, मिनिमम फोर तो होनी चाहिए गाइस, वरना क्या होता है बहुत लैग करता है हमारा Android Studio, राइट। तो हैवी सॉफ्टवेयर है। एंड सिंपल आपको क्या करना है गाइस, यहाँ से अपना डाउनलोड कर लेना है Android Studio.
तो सिंपल हम यहाँ से डाउनलोड कर लेंगे एंड यहाँ पे क्या आ गया हमारे पास बेसिकली एग्रीमेंट आ गया। हम इसे क्या करके सिंपल रीड करके यहाँ से क्या कर लेंगे, डाउनलोड फॉर विंडोज़ कर लेंगे। एंड यहाँ पे क्या शुरू हो गई, मेरी डाउनलोड स्टार्ट हो गई है। अब गाइस जब आपकी यहाँ पे डाउनलोड फिनिश हो जाएगी, दोनों सेटअप आपके पास अवेलेबल हो जाएंगे, उसके बाद के स्टेप देख लेते हैं अब क्या करना है। तो सिंपल गाइस यहाँ पे मैं ब्राउजर कर दूंगा, अब बंद कर दूंगा क्योंकि अब मेरे किसी काम का नहीं बचा है ये। तो गाइस यहाँ पे हमारे पास दो सेटअप फाइल्स आ गई हैं, एक कौन सी जो जावा की जो हमने डाउनलोड करी है एंड एक क्या आ गई हमारे पास Android Studio की जो लेटेस्ट वर्जन है हमारा यहाँ पे। ओके, अब गाइस यहाँ पे सबसे पहला हमारा स्टेप क्या है कि मुझे जावा जावा इंस्टॉल करनी है, जेडीके इंस्टॉल करनी है, जावा डेवलपमेंट किट, राइट। क्योंकि ये क्या प्रोवाइड करेगा, हमें बेस प्रोवाइड करवाना है, किसको, अपने Android Studio को पाथ प्रोवाइड करवाना है, क्योंकि जो कंपाइलेशन होती है वो किसमें होगी गाइस, इसी में होगी। तो सिंपल हमें क्या करना है, डबल क्लिक करना है अपने जावा सेटअप पे एंड इसका वेट कर लेते हैं गाइस। और उन्होंने कहा यहाँ पे क्या आ गया हमारे पास, आप तो बेसिकली गाइस आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे हमारे पास क्या आ गया, welcome to the installation of Java S E seventeen kit, right. तो यहाँ पे सिंपल हम नेक्स्ट कर लेंगे। आपको गाइस कि यहाँ पे कोई चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्टरी यही छोड़ देना, अगर आपको कोई स्पेसिफिक करनी है तो आप चेंज कर सकते हो। एंड सिंपल यहाँ पे क्या हो गया गाइस, हमारा इंस्टॉलेशन हो गया है, इसका वेट कर लेते हैं। एंड यहाँ पे क्या हो गया गाइस, हमारा पूरा हो गया है। अब गाइस यहाँ पे इसे सिंपल मैं क्या कर दूंगा, क्लोज कर दूंगा। यहाँ पे अभी सिर्फ हमारा क्या हुआ है, इंस्टॉल हुआ है जावा। अभी देख लेते हैं गाइस हुआ कहाँ है, राइट। अब अगर आप अपने किस में जाओगे, पीसी में जाओगे गाइस, उसमें जो हमारी सी ड्राइव होती है, सी ड्राइव में प्रोग्राम फाइल्स में अगर आप यहाँ पे जाओगे, राइट, तो यहाँ पे आप देख सकते हो जावा का एक फोल्डर क्रिएट हो गया होगा एंड जावा में यहाँ पे जे डी के सेवनटीन आ गया है। एंड इस चीज़ का और गाइस कुछ लोग मुझसे ये भी पूछा, मुझे लगता है कुछ लोग इसमें भी कंफ्यूज रहते हैं कि जो लोग पहले से यूज़ कर रहे हैं कि सर इसमें J R E, J R E folder का है, तो गाइस अब वो बंडल्ड इन होके आने लगा है, तो इसमें आपको अलग से कोई और फोल्डर नहीं मिलेगा, वो ऑटोमेटिकली मेवन से डाउनलोड कर लेता है। तो यहाँ पे हमें उसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी जे आर ई फोल्डर की, वो ऑटोमेटिकली बिल्ड इन अप कर दिया है। ओके, तो यहाँ पे सिंपल आपको जे डी के ओपन करना है एंड यहाँ पे हमें क्या चाहिए, बिन चाहिए। तो गाइस जब आपने बिन तक यहाँ तक खोल लिया है, राइट, तो आपको क्या करना है, सिंपल यहाँ पे जो ऊपर हमारी डायरेक्टरी है सिंपल इसे सिलेक्ट करना है एंड यहाँ पे क्या कर लेना है, इसे कॉपी कर लेना है अपनी डायरेक्टरी को। एंड इसके बाद क्योंकि गाइस मुझे क्या चाहिए, एनवायरनमेंट पाथ देना है जावा का, जो हम क्या यूज़ करेंगे, सिंपल इसको सेट करने के लिए यूज़ करेंगे, पाथ सेट करने के लिए, ताकि हम इसे यूज़ कर सकें। एंड बेसिकली पाथ होता क्या है गाइस, जब हमें कहीं पे रीडायरेक्ट करना होता है किसी प्रोग्राम को, हमें बताना पड़ता है कि अच्छा ये इस स्पेसिफिक पाथ पे है, तो हमें बार बार गाइस ये नहीं चाहिए कि हम बार बार क्या कहें, इसे बताएं कि कहाँ पे है, कहाँ पे है, राइट। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, अपने पाथ सेट करने पड़ेंगे एंड वो कहाँ करते हैं हम, विंडो एनवायरनमेंट में। तो सिंपल उसके लिए गाइस क्या करना पड़ेगा हमें, आप सिंपल इसे मिनिमाइज कर सकते हो एंड यहाँ पे सिंपल आप क्या कर सकते हो, जो आपका विंडो बटन है, विंडो प्लस एस आप जब क्लिक एक साथ प्रेस करोगे अपने उस पर, तो यहाँ पे क्या ओपन हो जाएगा गाइस, हमारा सर्च बार ओपन हो जाएगा एंड सर्च में आप सिंपल टाइप कर सकते हो एनवायरनमेंट।
तो जैसे ही मैंने ई एन टाइप करा, आप यहाँ पे देख सकते हो मेरा क्या आ चुका है, edit the system environment variables, right. तो सिंपल इसे मैं ओपन कर लूंगा एंड यहाँ पे क्या आ गया है, हमारा सिस्टम, सिस्टम प्रॉपर्टीज आ चुका है। एंड यहाँ पे अगर आप देखोगे तो environmental variables, environment variable sorry, तो यहाँ पे सिंपल आपको इसे क्लिक करना है। एंड यहाँ पे गाइस हमारे पास दो तरीके की वो हैं, एक तो यहाँ पे वेरिएबल्स हैं, राइट, एक क्या है हमारे पास सिस्टम वेरिएबल्स हैं। तो मुझे क्या करना है, सिस्टम वेरिएबल्स में चेंज करना है। तो यहाँ पे सिंपल आपको क्या करना है, यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे एक हमारा नाम है पाथ के नाम से, राइट। तो मुझे गाइस इसमें पाथ देना है। तो यहाँ पे सिंपल आप इसे डबल क्लिक करोगे तो हमारा क्या खुल जाएगा, एनवायरनमेंट खुल जाएंगे। एंड यहाँ पे सिंपल आपको क्या करना है, न्यू करना है। एंड न्यू में जैसे ही आप न्यू करोगे यहाँ पे ये क्या आ जाएगा, ये आ गया। तो सिंपल इसमें जो आपने कॉपी किया था हमारा पाथ, जो हमारे जावा का बिन फोल्डर था, उसको पाथ हमें सिंपल क्या करना है, यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर देना है। एंड सिंपल गाइज यहाँ पे क्या हो गया, हमारा पाथ क्रिएट हो गया है। ये क्या था, फर्स्ट स्टेप था। अब गाइज कुछ जगह हमारा क्या मांगते हैं, जावा होम भी एप्लीकेशंस कुछ मांगते हैं, तो उसके लिए सिंपल क्या करना है, ये जो हमारा जावा बिन था, राइट, जो हमारा यहाँ पे जेडीके था, तो इसमें बिन से बाहर आके गाइस ये वाला जो हमारी जेडीके पार्ट था, आप इसकी डायरेक्टरी में दोबारा जाके इसे यहाँ तक जेडीके 17 तक जो फोल्डर है जेडीके का, उसकी डायरेक्टरी यहाँ पे कॉपी करनी है आपको। एंड इसे आप क्लोज कर देते हैं, इसका अब हमारे पास कोई काम नहीं बचा। एंड यहाँ पे जो सिस्टम वेरिएबल्स है इसमें क्या करना है आपको, सिंपल न्यू करना है। एंड गाइस यहाँ पे हमें क्या देना है, जावा होम। एंड सिंपल यहाँ पे जो हमने पार्ट कॉपी किया था अपना जेडीके का वो दे देना है। तो यहाँ पे मैंने क्या दे दिया, अपना जेडीके का पार्ट दे दिया। एंड सिंपल इसे ओके कर देना है। एंड सिंपल इसे ओके कर दिया एंड ओके कर दिया। तो गाइस यहाँ पे क्या हो गया है, हमारा जो जावा वर्जन था वो क्या हो गया है, पूरा हो गया है। अब इसे टेस्ट करना करके देख लेते हैं गाइस कि हमारी जो जावा है वो सही से इंस्टॉल्ड हुई है या नहीं। उसके लिए सिंपल, तो इसमें सिंपल क्या क्लिक करना है गाइस, आपको विंडो प्लस आर करना है। एंड जैसे ही आप विंडो प्लस आर करोगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगी, हमारी रन मॉड्यूल खुल जाएगी। एंड इसमें सिंपल आपको क्या टाइप करना है, सी एम डी टाइप करना है। तो यहाँ पे आपका क्या खुल जाएगा, सी एम डी खुल जाएगा, कमांड प्रॉम्प्ट खुल जाएगा। एंड सिंपल गाइस इसमें क्या टाइप करना है, हमें ये देखना है कि हमारा जो जावा है वो सही से इंस्टॉल हुआ है या नहीं, राइट, अब वर्किंग में है या नहीं। तो सिंपल इसमें आपको कमांड देनी है Java hyphen version, okay. And simple आप यहाँ पे देखोगे तो गाइस यहाँ पे हमारे पास क्या आ गया है, जो हमने अभी जावा 17 इंस्टॉल करा है, जावा वर्जन 17, वो क्या आ गया है हमारे पास आ गया है। इसमें हमारे पास गाइस आप ये भी चेक कर सकते हो, जावा सी भी चेक कर सकते हो। तो यहाँ पे आप जावा सी रन करोगे तो यहाँ पे सिंपल आपको क्या मिल जाएगा, जावा 17, राइट। ये क्या है, कंपाइल वर्जन है। तो यहाँ पे गाइस ये क्या हो गया, इससे हमें पता लगा है कि हमारा जो जावा है वो प्रॉपरली इंस्टॉल्ड हो चुकी है एंड पाथ भी क्या प्रॉपरली सेट हो चुका है। अगर आपकी यहाँ पे एरर आ रही है गाइस, ये आपका ऐसा नहीं आ रहा है तो आपने जो पाथ है वो गलत सेट करे हैं या फिर आपका बेसिकली इंस्टॉलेशन सही से नहीं हुई है, राइट। तो उसे आप क्या कर सकते हो, दोबारा डिलीट करके दोबारा से इंस्टॉल करके पाथ प्रॉपरली देना है आपको। जो जावा होम है उसके लिए जेडीके जेडीके तक के लिए चाहिए हमें डायरेक्टरी एंड जो हमारा बेसिकली पाथ है उसके लिए बिन तक का चाहिए, राइट। तो अब इसे बंद कर देते हैं। यहाँ तक का क्या काम हो गया, हमारा JAVA का काम हो गया, इसकी अब हमें ज़रूरत नहीं है। अब किस पर आ जाते हैं गाइस, अपने Android Studio पे आ जाते हैं, जो मेन हमारा एम है। तो सिंपल इस पर डबल क्लिक कर लेते हैं एंड अब क्या कर लेते हैं, इसे इंस्टॉल कर लेते हैं। तो गाइस यहाँ पे क्या आ चुका है, हमारा सेटअप रन हो चुका है। सिंपल यहाँ पे क्या कर लेते हैं, इसे नेक्स्ट कर देते हैं। यहाँ पे हमारे पास आ गया वर्चुअल डिवाइस, तो इसे कोई अनटिक नहीं करना है गाइस, इसे ऐसे ही छोड़ देना है एंड सिंपल नेक्स्ट कर लेते हैं। एंड गाइस यहाँ पे लोकेशन मैं चेंज नहीं कर रहा हूँ, मुझे अपनी सी ड्राइव में ही लोकेशन चाहिए, तो सिंपल नेक्स्ट कर लेते हैं। अगर आपको चेंज करनी है तो आप चेंज कर सकते हो गाइस। स्टार्ट मेन्यू आपको करना है तो आप कर सकते हो यहाँ पे। एंड सिंपल क्या कर लेते हैं, इंस्टॉल कर लेते हैं इसका। गाइस यहाँ पे वेट कर लेते हैं इंस्टॉल होने का। ये सारी क्या जो हमारी लाइब्रेरी फाइल्स यूज होंगी वो क्या कर रहा है, यहाँ पे सिंपल इंस्टॉल कर रहा है। तो इसका दो मिनट वेट कर लेते हैं। एंड सिंपल गाइस यहाँ पे क्या हो चुका है, हमारा सेटअप कंप्लीट हो चुका है। तो सिंपल हम नेक्स्ट कर देंगे एंड यहाँ पे क्या आ गया हमारा स्टार्ट Android Studio. अब सिंपल यहाँ पे फिनिश कर देंगे एंड जैसे ही हम फिनिश करेंगे यहाँ पे हमारा क्या स्टार्ट हो जाएगा, Android Studio स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पे हमें इंपोर्ट नहीं करनी है सेटिंग गाइस, तो सिंपल मैं इसे ओके कर दूंगा। एंड यहाँ पे हमारा लेटेस्ट वर्जन ये कौन सा है गाइस, आर्टिक फॉक्स है, राइट। एंड यहाँ पे डोंट सेंड कर देंगे, मुझे नहीं सेंड करनी है। तो यहाँ पे क्या आ गया, हमारा एंड्रॉयड स्टार्ट सेटअप आ गया है गाइस। तो सिंपल मुझे यहाँ पे क्या करना है, आप इसको अपडेट कर सकते हो या फिर इसे बाद में भी अपडेट कर सकते हैं, जो KOTLIN की प्लगइन आई हुई है। तो इसे सिंपल अभी मैं कैंसिल कर देता हूँ गाइस। एंड यहाँ पे सिंपल क्या करना है, मुझे नेक्स्ट करना है। अब यहाँ पे आप क्या कर सकते हो कि अपनी कस्टम वो भी कर सकते हो या फिर जो रिकमेंडेड है वो जो स्टैंडर्ड है। तो अभी फिलहाल क्या कर लेते हैं, स्टैंडर्ड ही चूज कर लेते हैं। एंड नेक्स्ट यहाँ पे गाइस आप थीम चूज कर सकते हो, लाइट थीम यूज कर सकते हो, ड्रैकुला थोड़ा डार्क थीम हो जाता है तो डार्क थीम थोड़ा ज़्यादा बेटर लगता है मुझे, ये आपकी पर्सनल प्रेफरेंस के ऊपर है गाइस। तो यहाँ पे हम सिंपल थीम सेलेक्ट करके यहाँ पे नेक्स्ट कर लेते हैं। अब यहाँ पे क्या है, हमारी करंट सेटिंग्स आ गई गाइस, जो ये कंपोनेंट हमारा इंस्टॉल करेगा। इस चीज़ का गाइस ध्यान रखना, इस टाइम पे आपका नेट कनेक्ट होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे अबाउट 626 MB की क्या करेगा, ये डाउनलोड करेगा प्रोग्राम फाइल्स जो कौन कौन सी हैं। यहाँ पे हमारा एमुलेटर है, जितने भी इसकी टूल्स होते हैं वो सब यहाँ पे क्या करेगा, ये डाउनलोड करेगा। तो यहाँ पे सिंपल क्या कर देते हैं गाइस, फिनिश कर लेते हैं। एंड यहाँ पे हमारी डाउनलोड स्टार्ट हो गई है, तो इसका वेट कर लेते हैं। एंड इसके बाद क्या करेंगे, आगे कंटिन्यू करेंगे। तो यहाँ पे गाइस इसे अभी क्या लगेगा, थोड़ा टाइम लगेगा अनजिप करने में एंड डाउनलोड करने में। तो इसका बेसिकली क्या इसका कर लेते हैं, वेट कर लेते हैं, इसमें ज़्यादा कुछ हमारे पास करने के लिए नहीं है। एंड सिंपली गाइस अब क्या कर लेंगे, यहाँ पे इसे फिनिश कर देते हैं। एंड यहाँ पे क्या हो, हो गया गाइस, यहाँ पे हमारा Android Studio ओपन हो गया है, राइट। अब गाइस यहाँ पे ये क्या है, हमारा न्यू लुक है किसका, Android Studio का। जो पुराना लुक था वो पुराने वर्जन में थोड़ा सा यहाँ पे हमारे क्या आता था, साइड में सारे प्रोजेक्ट्स आते थे एंड यहाँ पे हमारा ज़्यादा नीचे प्रोजेक्ट्स दिखते थे, राइट। अब ये नया आर्टिक फॉक्स वर्जन आया, इसमें लुक चेंज कर दिया इन्होंने। ओके, यहाँ पे हमारे पास कस्टमाइज़ करने के लिए भी यहाँ पे पहले ये वाली चीज़ें जो प्लगइन्स थे यहाँ पे नहीं दिखते थे, ये अलग जगह दिखते थे। तो यहाँ पे हो गया ये पूरा हमारा सेटअप Android Studio का। एक क्या कर देते हैं गाइस, यहाँ पे प्रोजेक्ट भी स्टार्ट करके देख लेते हैं एंड मैं आपको एक इसकी एमुलेटर की भी इमेज दिखा देता हूँ कि कैसे हमें डाउनलोड करनी है। तो जैसे ही मैंने यहाँ पे न्यू प्रोजेक्ट करा, यहाँ पे क्या सिलेक्ट करनी है, मुझे एक एम्प्टी एक्टिविटी सिलेक्ट करनी है एंड इसका एप्लीकेशन का नाम दे देते हैं फर्स्ट प्रोजेक्ट। तो यहाँ पे क्या आ गया है गाइस, हमारा फर्स्ट प्रोजेक्ट आ गया है। इसमें हमने पैकेज नेम हमारा आ गया, लैंग्वेज कौन सी है, यहाँ पे हमें JAVA सेलेक्ट करनी है एंड एपीआई इसमें मिनिमम कौन सी है गाइस, 21 सेलेक्ट है। बट हम यहाँ पे क्या सेलेक्ट करते हैं, 19 सेलेक्ट करते हैं। क्यों? क्योंकि 19 98% डिवाइसेस पे वर्क करती है एंड ज़्यादा बेटर है। तो यहाँ पे सिंपल क्या कर लेंगे, हम यहाँ पे इसे फिनिश कर लेंगे एंड यहाँ पे क्या रेडी हो चुका है गाइस, हमारा Android Studio रेडी हो चुका है। एंड गाइस यहाँ पे क्या हो गया, यहाँ पे हमारी सारी लाइब्रेरीज क्या हो रही हैं, डाउनलोड हो रही हैं। जैसा आप यहाँ पे देख सकते हो बैकग्राउंड टास्क में क्या हो रहा है, सारी हमारी जेडीके लाइब्रेरीज हैं डाउनलोड हो रही हैं। एंड यहाँ पे जितने भी न्यू वर्जन जो अपडेट्स हैं वो यहाँ पे आपको दिख सकते हैं। तो आप सिंपल यहाँ पे इसे मिनिमाइज कर दो एंड किसका वेट कर लेते हैं गाइस, सारी जो फाइल्स हैं उनका डाउनलोड होने का, इंडेक्स होने का वेट कर लेते हैं। इसके बाद क्या करते हैं, एक बार यहाँ पे इमुलेटर रन करके देख लेंगे कि हमें इमुलेटर की इमेज कैसे करनी है सेट। एंड यहाँ पे गाइस जो हमारी प्रोजेक्ट होती है, प्रोजेक्ट की मेन एक फ्रंट एंड होता है, एक बैक एंड होता है। फ्रंट एंड कौन सा होता है, जो हमारा यूआई होता है बेसिकली, जो हम देखते हैं अपने फ़ोन में। और बैक एंड क्या होता है, जो हमारा लॉजिक होता है किसी भी ऐप का, राइट, किसी भी फंक्शनैलिटी होती है। तो यहाँ पे हमारे बैक एंड में गाइस कौन सी फाइल आ जाती है, किस पे वर्क करते हैं हम, JAVA पे। तो मेन एक्टिविटी डॉट JAVA क्या आ गई, ये हमारी बैक एंड फाइल आ गई, जिसमें सारा क्या होगा, हमारा लॉजिक होगा। और जो हमारा फ्रंट एंड होगा वो क्या आ गई, हमारी activity main dot X M L. तो इसके जो गाइस एक्सटेंशन नेम है उस पर आप देख लीजिएगा, यहाँ से आपको देख सकते हो डिफरेंस, डॉट एक्स एम एल है एंड ये क्या है, डॉट JAVA है। एंड अगर आप इसके कोडिंग पार्ट में आओगे तो यहाँ पे ऑलरेडी हमारे पास एक हेलो वर्ल्ड के नाम से क्या मिल जाएगा आपको, यहाँ पे मिल जाएगा लिखा हुआ टेक्स्ट व्यू कोडेड पार्ट। तो यहाँ पे अभी की क्या हो रहा है गाइस, सिंक हो रहा है। यहाँ पे अभी मेरी क्या हो रही है, यहाँ कुछ फाइल्स डाउनलोड हो रही हैं, तो इसका वेट कर लेते हैं। क्यों? क्योंकि ये क्या कर रहा है, ग्रेडल बिल्ड कर रहा है गाइस। ओके, तो इसका वेट कर लेते हैं ग्रेडल बिल्ड होने का एंड then क्या देख लेते हैं कि हमारी इमुलेटर की फाइल्स कैसे हमें रन करवानी है। तो गाइस यहाँ पे हमारा सारी चीज़ें होने के बाद यहाँ पे हमारा क्या दिखेगा, ऐसा दिखेगा हमारा Android Studio, सारे पैकेजेस डाउनलोड होने एंड इंडेक्सिंग होने के बाद। थोड़ा सा लॉन्ग प्रोसेस है गाइस, बट यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, सिंपल वेट करना पड़ेगा, क्योंकि इसमें थोड़ा सा क्या लगता है, थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है। एंड यहाँ पे गाइस हमारे यहाँ पे बेसिकली क्या कह रहा है, इसने एक डिफ़ॉल्ट लोकेशन इवेंट लॉग में आप यहाँ पे देख सकते हो कौन कौन से आपके इवेंट है। जैसे मेरी यहाँ पे KOTLIN की अपडेट आई हुई है, तो आप इसे यहाँ से अपडेट भी कर सकते हो, राइट, इग्नोर दिस अपडेट भी कर सकते हो। एंड यहाँ से अगर आपको एक डिफरेंट जेडीके यूज़ करनी है, डेवलपमेंट किट यूज़ करनी है, तो आप यहाँ से क्या कर सकते हो, वो भी सिलेक्ट कर सकते हो, लेकिन ये क्या है, रिकमेंड नहीं होगी गाइस। बेटर है जो यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट सेलेक्ट हुई है आप उसे ही यूज़ करो। एंड गाइस यहाँ पे हमारी KOTLIN की अपडेट भी क्या हो चुकी है, पूरी हो चुकी है बस। तो इसको यहाँ पे साइड में कर देते हैं। अब गाइस यहाँ पे हमारे पास क्या क्या है, अगर आप यहाँ पे जाओगे यहाँ पे हमारे पास क्या आ जाता है, प्रोजेक्ट आ जाता है। एंड प्रोजेक्ट में जो हमारा पैकेज नेम होता है, पैकेज नेम में हमारी क्या होती है, सारी फाइल्स होती हैं। यहाँ पे क्या आ जाता है, हमारा ऐप आ जाता है। ऐप के अंदर हमारा क्या आ जाता है, सोर्स फाइल आ जाती है। सोर्स में हमारा मेन आता है, मेन में फिर क्या आती है, हमारी JAVA आती है। JAVA कौन सा होता है गाइस, लॉजिकल वाला पार्ट होता है। और इसमें क्या आ गई हमारी मेन एक्टिविटी डॉट JAVA, जो हमारा लॉजिकल पार्ट यहाँ पे हम देख सकते हैं, राइट। दूसरा कौन सा होता है, यहाँ पे आप देख सकते हो रिसोर्स फोल्डर है गाइस। रिसोर्स फोल्डर में बेसिकली यहाँ पे रिसोर्स फोल्डर क्या होता है, जितने भी इमेजेस, आइकन्स, Layout जो फ्रंट एंड है वो हमारे पास यहाँ पे अवेलेबल होता है। एंड यहाँ पे Layout में गाइस ये आप देख सकते हो एक्टिविटी मेड डॉट XML जो हमारी यहाँ पे खुली हुई है, राइट। एंड यहाँ पे अब आप देख सकते हो गाइस हमारा डिजाइनिंग खुल गई है। एंड डिजाइनिंग में हमारा जो जैसे फ़ोन पे दिख रहा है तो ऐसे हेलो वर्ल्ड यहाँ पे क्या दिख रहा है हमें आ, लिखा हुआ दिख रहा है, राइट। तो यहाँ पे क्या हो गई गाइस, ये तो हो गई हमारी कौन सी जो बेसिक फाइल्स होती हैं। एंड यहाँ पे अगर आप इस वक्त रन करोगे यहाँ पे तो इमुलेटर रन करने की कोशिश करोगे तो यहाँ पे ये क्या आ जाएगा, no target device found, right. क्योंकि यहाँ पे हमारा कोई डिवाइस हमने अभी तक क्या नहीं करा, कोई सेटअप करा ही नहीं है। तो यहाँ पे सिंपल ऐप जैसे ये नो डिवाइस पे आप करोगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा हमारा AVD मैनेजर। तो यहाँ पे AVD मैनेजर पे आप सिंपल क्लिक करके यहाँ पे क्या करना है आपको क्रिएट वर्चुअल डिवाइस। अब आप यहाँ पे गाइस सिंपल कोई सी भी इमेज सेलेक्ट कर सकते हो जो उसे आपको रन करनी है। अलग अलग यहाँ पे हमारे पास काफ़ी ऑप्शंस हैं, टैब्स के भी हैं, राइट। तो जो सा आपको सिलेक्ट करना है आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो। तो इसके बेसिस पे आप क्या कर सकते हो, अपने ऐप्स को टेस्ट कर सकते हो सिंपल। अब जैसे यहाँ पे गाइस मैं क्या कर सकता हूँ, गैलेक्सी नेक्सस मैंने यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया, राइट। एंड यहाँ पे सिंपल हम नेक्स्ट कर देंगे। अब यहाँ पे हमारे पास क्या आ जाती हैं, डिफरेंट APIs आ जाती हैं जो आप सिंपल डाउनलोड कर सकते हो। तो फिलहाल गाइस यहाँ पे हमारे पास आर्क भी है, जो लेटेस्ट एंड्रॉयड वर्जन है 11 वो भी है। एंड यहाँ पे हमारे पास कहाँ तक है, लॉलीपॉप तक है, राइट। अब गाइस आप अगर लेटेस्ट वर्जन सेलेक्ट करोगे तो इस चीज़ का ध्यान रखना, कई सारे फंक्शनैलिटी ऐसी है जो हमारे पुराने एंड्रॉयड वर्जन्स में है एंड नए में नहीं है। मतलब नए में अगर आप बनाओगे तो वो अगर पुराने ऐप पे चलेंगे तो वो क्या कर सकते हैं, प्रॉब्लम कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं क्या सिलेक्ट करूँगा, API level 22 select करूँगा, जो कौन सा है हमारा लॉलीपॉप। तो यहाँ पे सिंपल किया डाउनलोड, इसको डाउनलोड कर लेंगे। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो टर्म्स एंड कंडीशन है, ये क्या है हमारी जो इमेज है इसकी वो डाउनलोड कर रहे हैं एंड API। And यहाँ पे सिंपल एक्सेप्ट करके हम यहाँ पे नेक्स्ट कर देंगे। एंड गाइस क्या कर लेते हैं, इसके डाउनलोड होने का वेट कर लेते हैं क्योंकि थोड़ी सी बड़ी है, 401 MB की है। एंड फिर उसके बाद क्या करते हैं, इसे सेटअप करते हैं। तो यहाँ पे गाइस सिंपल हमारा क्या हो चुका है, पूरी हो चुकी है इंस्टॉलेशन। एंड सिंपल इसे क्या कर देंगे, यहाँ पे फिनिश कर देंगे। एंड जैसा आप यहाँ पे देख सकते हो अभी क्या आ गई है हमारी यहाँ पे लॉलीपॉप क्या हो गई, ऑफिशियली हमारी सिस्टम इमेज आ चुकी है, राइट। तो सिंपल यहाँ पे नेक्स्ट कर देंगे। एंड यहाँ पे गाइस आप इसका नेम भी चेंज कर सकते हो।
तो मैं ऐसे ऐसे ही रहने दूंगा। एंड यहाँ पे हमारा ये क्या एपीआई है, सिंपल लॉलीपॉप। आप इसे क्या कर सकते हो, पोर्ट्रेट एंड लैंडस्केप में भी कर सकते हो, बट हम क्या करेंगे पोर्ट्रेट में करके रखेंगे गाइस। एंड सिंपल इसे यहाँ पे क्या कर देंगे, फिनिश कर देंगे। तो यहाँ पे क्या शुरू हो जाएगा, हमारा सिंपल इम्यूलेटर आ जाएगा। एंड इसका वेट कर लेते हैं गाइस क्रिएट करने का। एंड जैसा आप देख सकते हो गाइस यहाँ पे क्या हो चुका है, मेरा यहाँ पे इम्यूलेटर क्रिएट हो चुका है। एंड यहाँ पे सारे रेजोल्यूशन भी आ गया, एपीआई भी आ गया, टारगेट किसे कर रहा है, इसकी सीपीयू क्या है, साइज़ क्या है, 2.5 जीबी का है, राइट। ये सारी चीज़ें आ गई हैं। तो सिंपल आपको अगर कोई अपना कोई वर्चुअल डिवाइस क्रिएट करना है तो सिंपल आपको यहाँ पे क्रिएट वर्चुअल डिवाइस से क्रिएट कर सकते हो, राइट। अगर आपको अपना ऐप रन करना है तो सिंपल यहाँ से रन ऐप करेंगे एंड यहाँ से क्या शुरू हो जाएगा, एमुलेटर स्टार्ट हो जाएगा, राइट। एंड इसके बाद गाइस ये तो क्या है, एमुलेटर है। एंड इसके बाद यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे हमारे पास क्या अवेलेबल है, एवीडी मैनेजर यहाँ पे भी है गाइस, यहाँ से भी आप कर सकते हो। एंड यहाँ पे क्या है हमारे पास SDK, जो SDK मैनेजर है, यहाँ पे क्या आ गया हमारा SDK मैनेजर। एंड इसमें जितने भी हमारे टूल्स होते हैं या प्लेटफॉर्म्स आपको वर्क करने हैं, जैसे यहाँ पे हमारी API लेवल 21 इंस्टॉल्ड है, राइट। अब क्योंकि गाइज यहाँ पे एंड्रॉयड 12 है API 31, तो मुझे ज़रूरी नहीं है हर उसमें API 21 पे वर्क करना है, मुझे यहाँ पे किटकैट पे वर्क करना है। तो सिंपल मैंने इसे यहाँ पे क्या करा, सिलेक्ट करा। एंड यहाँ पे आप पैकेज देख सकते हो, इसके पैकेजेस भी होते हैं अलग अलग, जैसे कौन कौन से आपको इसकी फंक्शनैलिटी क्या करनी है, डाउनलोड करनी है। तो अगर मैंने जो किटकैट सेलेक्ट करा है, राइट, तो इसमें क्या क्या आ गया, गूगल API भी आ गया है, तो ये भी सिलेक्ट करते हैं। इंटेल इमेज सिस्टम भी करूँगा, तो यहाँ पे सारे पैकेज हम सिंपल सेलेक्ट करके यहाँ पे अप्लाई कर देंगे। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो सारे से वो आ गए कि कितनी ये ले रहा है, 929 MB ले रहा है। एंड सिंपल इसे भी क्या कर लेते हैं, डाउनलोड कर लेते हैं। तो सिंपल इसे गाइस बैकग्राउंड में डाल देता हूँ अभी, ये बैकग्राउंड में होता रहेगा नीचे। एंड यहाँ पे आपके पास टूल्स आ गए, SDK tools, तो आप इसे कर सकते हो सिंपल इंस्टॉल। एंड यहाँ पे भी आप क्या कर सकते हो, शो पैकेज कर सकते हो। तो यहाँ पे अगर आप SDK tools देखोगे तो हमारे पास ऑलरेडी क्या है, लेटेस्ट वर्जन टूल्स यहाँ पे हमारे पास इंस्टॉल्ड हैं। तो टूल्स में मुझे कुछ नहीं करना। NDK बेसिकली क्या होता है गाइस, जो हमारे सी लाइब्रेरीज यूज़ करते हैं, जो ऐप्स हम सी पे बिल्ड करते हैं, तो ये उसके लिए है। अगर आप कोई बिल्ड कर रहे हो तो सिंपल यहाँ पे हमारा जो लेटेस्ट है आप सिंपल इसे टिक कर सकते हो एंड टिक करके यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, डाउनलोड कर सकते हो, राइट। इसके बाद आ गई हमारी कमांड लाइन। तो गाइस कमांड लाइन भी क्या होती है हमारी, बहुत ज़रूरी होती है। तो बेसिकली इसे टिक कर लेते हैं। एंड बेसिकली गाइस यहाँ पे हमारी और क्या क्या चीज़ें ज़रूरत है, यहाँ पे लिटरली गाइस आप सभी चीज़ें डाउनलोड ही कर लेना, सब चीज़ें ज़रूरी होती हैं। एंड जो हमारा ये है HAXM इंस्टॉलर, राइट, ये बेसिकली गाइस क्या करता है, एक्सेलरेट करता है हमारे इमुलेटर को, तो इसके लिए भी गाइस ज़रूरी होता है। तो आप ये सब चीज़ें सिंपल यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। जैसे मैंने अगर यहाँ पे अप्लाई कर दिया तो ये भी क्या हो जाएगा, यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगा सिंपल। तो जैसे हमारी एक डाउनलोड चल रही थी तो ये वाली डाउनलोड भी हमारी स्टार्ट हो जाएगी उसी के साथ। तो गाइस ये क्या हो गया, यहाँ पे हमारा पूरा जो स्टार्टिंग इंट्रोडक्शन था Android Studio का कि कैसे इंस्टॉल करना है, इंस्टॉल से लेके कहाँ तक बेसिकली हमारी यहाँ तक क्या जो फंक्शनैलिटी है वो कैसे हमें एक्सेस करनी है, राइट। तो यहाँ तक क्या हो चुका है, हमारा पार्ट कंप्लीट हो चुका है। एंड अगर आपको इसको एंड्रॉयड का एडवांस वर्जन है तो बेसिकली गाइस आप देख सकते हो, आगे की वीडियोस कंटिन्यू कर सकते हैं। एंड उसमें क्या है basically Android advance version guys क्या है, क्लासेस आप देख सकते हो, जिसमें आपको क्या सिखाऊंगा मैं कि कैसे आप ऐप्स बना सकते हो एंड पब्लिश कर सकते हो, राइट।